दोस्तों, जब बिहार में सर्वे स्टार्ट होने वाला था तो उससे पहले मैं एक वीडियो बनाया था और उसमें आपको बताया था कि बिहार में जो है ज़मीन का सर्वे स्टार्ट होने वाला है और उसमें आपको सारा चीज़ मैं बताया था कि किस ढंग से जो है सर्वे स्टार्ट होगा। दोस्तों, ये जो संक्षेप में आपको मैं बताने वाला हूँ, ये अगर आप जान लीजिएगा तो आपके मन में हो सकता है कि सौ क्वेश्चन आपके मन में उत्पन्न होगा, क्योंकि आप विशेष सर्वेक्षण के अभियान के बारे में आप कुछ नहीं जानते हैं, आपको कुछ नहीं मालूम है कि विशेष सर्वे में क्या क्या किया जाएगा, कैसे क्या क्या बनेगा, क्योंकि जो पहले सर्वे हुआ था सौ साल पहले उसका अलग ही था। अब जो है अभी जो सर्वे किया जा रहा है इसका अलग ढंग से किया जा रहा है और अलग चीज़ से किया जा रहा है, तो आपको इसके बारे में कुछ भी मालूम नहीं है। तो अगर जैसे मैं ये चीज़ आपको बताऊंगा इसमें कि क्या क्या होने वाला है तो आपको मन में ज़रूर सौ क्वेश्चन आएंगे। और दोस्तों, जो आपके सौ क्वेश्चन मन में आएंगे वो सारे डाउट क्लियर करने के लिए मैं अपने चैनल पर ज़मीन विशेष सर्वेक्षण सीरीज लेकर आ रहा हूं, जिसमें आपको पूरा चीज़ बताऊंगा कि ये डिजिटलाइज नक्शा कब तैयार की जाएगी, डिजिटलाइज नक्शा तैयार करने के बाद आपका खतियान कब तैयार किया जाएगा, आपका जो खाना पूर्ति है ज़मीन का वो कब होगी, वो सारे जो नक्शा जो होगी, नक्शा बनाकर आपको ज़मीनी स्तर पर जो है अमीन कैसे नापेगा, आपका खाना पूर्ति कैसे करके आपको नक्शा खतियान एलपीएम देगा, सारा चीज़ मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। और ये सर्वेक्षण क्यों कराया जा रहा है, इसका मकसद क्या है, सरकारी ज़मीनों के लिए क्या नियम होंगे आप और जो रैयत होंगे उसके लिए कैसे कैसे इसमें प्रधान है वो क्या क्या इसमें दावा कर सकते हैं, क्या पेच लगा सकते हैं, सारा चीज़ मैं आपको स्टेप बाय स्टेप। फिलहाल दोस्तों जो विशेष सर्वेक्षण अभी चल रहा है इसका मैं इस वीडियो में इंट्रोडक्शन आपको दे दे रहा हूँ कि क्या क्या चीज़ अभी होंगे, और आपको इंट्रोडक्शन देने के बाद मैं आपको डिटेल में नेक्स्ट वीडियो से आपको लेकर आऊँगा एक एक टॉपिक को कवर करते हुए, क्योंकि आप इंट्रोडक्शन आप ले लीजिएगा तभी ना आपके मन में सवाल आएंगे कि सर ये खाना पूर्ति क्या होता है, ऑर्थो फोटोग्राफी क्या होता है, एरियल सर्वे में क्या क्या होंगे, नक्शा डिजिटलाइज कैसा होगा, ये सारे चीज़ आपका मन में अगर ये अगर इंट्रोडक्शन में दूंगा कि ये होने वाला है विशेष सर्वेक्षण में, तभी ना आपके मन में सवाल आएंगे। जब दोस्तों मन में आपको सवाल आएगा तभी आपको विशेष जानकारी लेने के लिए उत्सुक होंगे, नहीं तो आप कोई जानकारी आपको नहीं होगा और आप हो सकते हैं कि ये विशेष सर्वेक्षण जो अभी चल रहा है इसके बारे में आपको कोई जानकारी ना मिले। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि अगर बिहार से हैं आप तो ये सीरीज आप देख लीजिएगा, ज़्यादा इसमें लंबा लंबा मैं वीडियो नहीं लाऊंगा, मात्र आठ मिनट चार मिनट पाँच मिनट ऐसे ही वीडियो आएंगे। और ये मैं आपको गारंटी नहीं दे रहा हूँ कि आपको दो दिन या तीन दिन के बाद हर एक वीडियो आएगा, आप लोग के कमेंट पर निर्भर करता है कि मैं इस तरह का सीरीज लाऊं का नहीं लाऊं। अगर कमेंट आप लोग नहीं कहेंगे कि नहीं लाइए तो मैं बिल्कुल नहीं लाऊंगा, क्योंकि ये सब चीज़ों में बहुत सारे मेहनत होते हैं, ये सारे चीज़ डिटेल इकट्ठा करना इतना आसान नहीं होता है। इसीलिए मैं आपसे इस वीडियो के बाद में अंत में आपसे फीडबैक लूँगा कि इस तरह का सीरीज मैं लेकर आऊँ कि नहीं। पहले आप इंट्रोडक्शन देख लीजिए।
देखिए दोस्तों, इस सीरीज को लाने का मेरा मकसद ये है कि जब विशेष सर्वेक्षण काम चालू होगा आपके गांव में, चाहे आपके पंचायत में, तो आप लोल मत बने रहिए। आपको एक अच्छे नागरिक के तरफ क्यों, अगर ये जो भूमि सुधार विभाग है क्यों ये संक्षेप में करके सबको बताती है कि ऐसे हम करने जा रहे हैं, जानकारी के लिए नहीं। और आपको जानकारी नहीं होगा, हो सकता है ये करप्ट ऑफिसर होंगे आपके पंचायत में, गलत जो है कुछ चापरू जो लोग होंगे वो आपसे गलत कर रहे होंगे, तो आपको कुछ जानकारी नहीं होगा, तो आप लोल बने रहिएगा। तो ये लोल नहीं बनने के लिए मैं ये काम कर रहा हूँ कि आपको सब चीज़ पता हो कि क्या होने वाला है, इसमें कार्य निर्देश क्या है, सारा चीज़ मैं इसमें बताऊँगा। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि इस सीरीज में लेकर आने वाला हूँ। चलिए वीडियो लंबा हो जाएगा, पहले मैं इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ कि ये संक्षेप में क्या होने वाला है। विशेष सर्वेक्षण में एरियल सर्वे, ऑर्थोफोटोग्राफी, मानचित्र निर्माण, विशेष सर्वेक्षण में बनाना डिजिटलाइज खतियान। ये ऑर्थोफोटोग्राफी का मतलब क्या है? फोटो मतलब जो फोटो खींचते हैं वो बिल्कुल नहीं। फोटो का मतलब होता है प्रकाश, जो आप लोग ड्रोन में देखे होंगे एक छोटी सी प्रकाश आपको दिख रहा होगा। ये ड्रोन के माध्यम से जो है एक नक्शा तैयार किया है। जैसे ड्रोन ऐसे चलता है तो देखे होंगे कि नीचे छोटी प्रकाश निकलता है, उस प्रकाश के माध्यम से नक्शा कैप्चर करते हैं जमीनी स्तर पर। तो यहाँ पर वही बोला जा रहा है ऑटो फोटोग्राफी, मानचित्र का निर्माण होगा उस प्रकाश के द्वारा, वो ड्रोन के द्वारा से एक डिजिटलाइज जो है नक्शा तैयार किया जाएगा। अब आप पूछेंगे सर ये तो ड्रोन के माध्यम से नक्शा तैयार कर लिया जाएगा, तो उसमें क्या नक्शा तैयार करने के बाद हमको कैसे वो थी खतियान देंगे, खाना पूर्ति करेंगे, ये सब तो आपको जानना होगा। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि सीरीज आप देखना बिल्कुल ना भूलिएगा। यहाँ इंट्रोडक्शन में दे रहा हूँ। तो यहाँ पर जो है डिजिटलाइज खतियान आपको बनाया जाएगा, भू प्रकृति उपयोग आधारित निर्धारित लगान एकत्रित सरल प्रभावी सेवा करना है प्रदान। मतलब ये यहाँ पर बोला जा रहा है कि भू प्रकृति जैसे कहीं एग्रीकल्चर है, कहीं डेवलपमेंट साइड है, और कहीं पर ऐसा है कि बहुत सारे मतलब एरिया है, मतलब शहरीकरण में वो ज़मीन पड़ता है, तो उस अनुसार से, और कहीं पर बंजर भूमि है तो उस अनुसार से यहाँ पर लगान निर्धारित किया जाएगा। और लगान निर्धारित करने के लिए सरल प्रभावी तरह से सेवा यहाँ पर प्रदान कर दिया जाएगा, ताकि आप अच्छा से लगान देते रहें और विवादों से दूर रहें। पहला चीज़ आप समझ गए। दूसरा चीज़ में यहाँ बताया जा रहा है किस्तेवार खाना पूर्ति सुनवाई विश्रांति। मतलब कि खाना पूर्ति का मतलब ये होता है कि जिस प्लॉट का जो है वो रायत का है, उस कितना ज़मीन है, ये सब खाना पूर्ति का मतलब होता है कि प्लॉट का पूरा जानकारी का मतलब होता है कि खाना पूर्ति। अगर प्लॉट का पूरा जानकारी हो गया तो वही एक वर्ड में बोल जाता है खाना पूर्ति। तो किस्तावार खाना पूर्ति सुनवाई भी शांति, मतलब कि किस्तावार खाना पूर्ति करके सुनवाई जो है शांति से की जाएगी और डिजिटलाइज अधिकार अभिलेखा से दूर होगी भ्रांति। यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि ये अगर सर्वे हो जाता है तो आपको डिजिटल खतियान नक्शा मिल जाएगा, तो आपको जो है ये भ्रांति दूर हो जाएगी, मतलब जो ये लड़ाई विवादें होती हैं ये दूर हो जाएगी। और अर्थो सत्यापन खेसरा क्रमांकन मुस्तकिल अनिवार्य खिस्तावार से प्रक्रम में महत्वपूर्ण है कार्य। ये बोल रहा है कि किस्तावार यानी कि प्लॉट वाइज ये प्रक्रम किया जाएगा और जिसमें महत्वपूर्ण यही कार्य है इसमें कि अर्थो सत्यापन किया जाएगा, खेसरा क्रमांकन, मतलब कि खेसरा वाइज यहाँ पर जो है जमीनी स्तर पर सत्यापन किया जाएगा, यहाँ पर ये बोला जा रहा है। मैं इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ, ये पूरा चीज़ अगर और आगे जानना चाहते हैं तो आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा कि कैसे यहाँ पर खाना पूर्ति होगी, कैसे नक्शा तैयार होगा, सब चीज़ मैं बताऊंगा आगे वीडियो में सीरीज में।
ग्राम सरहद का निश्चित पैमाना खोज पुराना तीन सीमाना हूबहू नक्शा करे तैयार उत्तर पश्चिम लगातार। मतलब यहाँ पर ये बोल रहा है कि उत्तर पश्चिम से लगातार जो खेसरा होंगे, जो हूबहू नक्शा के अनुसार से यहाँ पुराना तीन सीमा यहाँ पर दिया जाएगा, उत्तर पूर्व पश्चिम तीन सीमाएं इसमें दिया जाएगा। और यह हमें ग्राम सरहद का जो है निश्चित पैमाना होगा, जो आपका गांव होगा कि आपका गांव कितना दूर में एक है उसका निश्चित पैमाना कर दिया जाएगा कि ये ग्राम इतना से इतना सीमा होगी, इसका तीन सीमाओं निर्धारित कर दिया जाएगा। क्लस्टर में करना है कार्य, तोखा लाइन स्वीकार, रियल टाइम में मैप बनाना जब स्थिति होगा तब स्पष्ट है। मतलब कि इस ड्रोन के माध्यम से उस प्लॉट का स्थिति स्पष्ट कर लिया जाएगा पहले, उसके बाद रियल टाइम मैप तैयार किया जाएगा और उसके बाद क्लस्टर यानी लगातार जो है प्लॉट के वाइज से ये जो है नक्शा तैयार कर दिया जाएगा। चलिए आपको मैं चौथा में क्या बताया गया है संक्षेप में आपको इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ। खेसरा खानों को भरना, सिलेवार नंबर है देना, खाना पूर्ति का यही रीति, नक्शे को खाना को की पूर्ति। मतलब यहाँ पर बोल रहा है कि खाना पूर्ति का बस यही है, मतलब कि खेसरा भाई जो है रैयत का नाम, प्लॉट नंबर, खाना पूर्ति पूरी की का मतलब ही यही होता है कि पूरा जानकारी उस प्लॉट का होना चाहिए। यही यहाँ पर बोल रहा है कि इसका रीति रिवाज यही होता है कि आप खाना पूर्ति जब करते हैं तो नक्शे में खाना की पूर्ति होना चाहिए, नक्शा का प्लॉट नंबर होना चाहिए, रैयत का नाम होना चाहिए, कितना वहाँ पर रकबा होना चाहिए, ये करना है विशेष सर्वेक्षण में। यादाश्त पंजी आधारित खेसरा पंजी हो तैयार, खाना पूर्ति पंजी निर्माण एलपीएम देना है बाटे कि जो मतलब रायत होंगे उनको ये खाना पूर्ति करके उनका पूरा डिटेल, खाना पूर्ति का मतलब ही होता है पूरा डिटेल वो करके एलपीएम देना है बाट। खेसरा पंजी को तैयार करके, जो आप लोग भी जानते हैं जब म्यूटेशन करते हैं तो एक जो है पंजी आपको तैयार किया जाता है, तो उस तरह से पंजी आपको वहीं पर तैयार कर दिया जाएगा और एलपीएम बांट दिया जाएगा जो रैयत के। यहाँ पर कैसे बांटा जाएगा सब डिटेल आगे यहाँ पर इंट्रोडक्शन में बता रहा हूँ किस किस स्टेप से यहाँ पर काम हो रहा है, लेकिन आपको ये इंट्रोडक्शन के बाद आपको क्वेश्चन मन में आएगा और मैं आपको बता दूं कि पाँच प्रतिशत भी नहीं है। जो आगे सीरीज में स्टार्ट करूंगा उस ये चीज़ जानने के बाद उसमें जब आपको हर एक डिटेल में बताऊंगा कि कैसे यहाँ पर खाना पूर्ति की जाएगी, कैसे यहाँ पर अमीन आएगा, कैसे सर्वेक्षण होगा, क्या होगी, सारा चीज़ें वहाँ पर बताएंगे। दावा अपेक्षा की सुनवाई अधिकार अभिलेख की करे तैयारी, सफाई मुकाबला तरीम अंतिम प्रकाशन में पूर्ण तरकीम। यहाँ पर जो भी व्यक्ति रैयत होगा वो दावा कर सकता है कि ये मेरा ज़मीन है, और कोई चाहे तो ये उस पर अधिकार भी कर सकता है कि ये मेरा ज़मीन है, इसका आप तैयारी पूरा रखें। यहाँ पर भू संरक्षण विभाग कहता है कि अभिलेख की करे तैयारी, मतलब कि अपना जो कागजात है उसका कर ले तैयारी, ताकि अगर कोई विवाद है तो उसका विवाद को निपटारा कागजाती उससे सुनवाई कर दिया जाए। इसका सर्वेक्षण इसीलिए तो किया जा रहा है। अधिनियम में है प्रधान, ये भी बोल रहे हैं इस अधिनियम, जिस अधिनियम से सर्वेक्षण किया जा रहा है इसमें है प्रधान उचित लगान चार प्रति अधिकार नियमावली में है उल्लेख है। चार प्रति अधिकार अभिलेख नियमावली में कि चार कॉपी है इसका, और उसमें है इसका उल्लेख है कि जो है इसमें इस अधिनियम का उल्लेख भी है और इसमें उचित लगान निर्धारित आपको किया जाएगा। सूचना शिक्षा संचार विशेष संरक्षक के मुख्य आधार मार्गदर्शन दो दरकरार एफ यू भी है तैयार।
देखिए यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि अफसर अमीन या बंदोबस्त पदाधिकारी अब सबकी निश्चित जिम्मेवारी आ मिलकर करे भू विवाद का अंत। यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि ये जो बंदोबस्त अधिकारी होते हैं सबकी जिम्मेवारी है कि सूचना और शिक्षा मतलब जानकारी उनको दे और विशेष संरक्षण का मुख्य मार्गदर्शन दे लोगों को कि कैसे हम जो है विशेष संरक्षण करा रहे हैं, क्या क्या इसमें है। लेकिन आपको भी पता है कि ये सारी चीज़ होती नहीं है, इसलिए मैं मार्गदर्शन का काम मैं अपने चैनल के माध्यम से आपको विशेष संरक्षण कैसे कराई जाएगी आगे सीरीज में आपको लेकर आने वाला हूँ और आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूँ। तो I hope दोस्तों आपको इस इंट्रोडक्शन से आपको पता चल गया होगा कि क्या क्या जो है राजस्व भूमि सुधार विभाग जो है कर रही है विशेष संरक्षण के तहत। यदि आपको पता नहीं चला होगा तो आप इंट्रोडक्शन तो आपको पता चल गया होगा कि क्या क्या होने वाली है। अगर नहीं पता चला होगा तो आप सीरीज देखिएगा और जो भी इंट्रोडक्शन से आपको कुछ मन में क्वेश्चन आ रहा है तो आपको सीरीज में दूर दूर होंगे। तो आप जैसे जैसे मेरे पास टाइम होगा, अभी सर्वे शुरू हुआ है, मैं वैसे वैसे मैं आपको वीडियो ला दूंगा। मैं आपको बता दूं कि अभी सर्वे में जो है काम का अटकन लगा हुआ है, क्यों लटका हुआ है वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड प्रोवाइड कर दूंगा। क्यों अभी काम जो है सर्वे का रुका हुआ है, क्यों अभी सुचारू ढंग से काम नहीं चालू है, सारा चीज़ मैं बताऊँगा। और आपको मैं बता दूं कि डिजिटलाइज नक्शा तैयार होने से सर्वे कंप्लीट नहीं होता है। सर्वे कंप्लीट करने के लिए बहुत अभी टाइम लगेंगे। कैसे डिजिटलाइज नक्शा पहले तैयार किया जाएगा, कैसे सर्वे होगा, पूरा चीज़ आपकी आपको बताएंगे। पहले आपको एक क्वेश्चन उत्पन्न करने के लिए ये चीज़ मैं आपको बताया था कि विशेष सर्वेक्षण अभियान चालू कर दिया गया है बिहार में, अभी चल रहा है काम, अभी रुका हुआ है काम, क्यों रुका हुआ है काम नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो I hope दोस्तों ये राजस्व भूमि सुधार विभाग विशेष सर्वेक्षण का इंट्रोडक्शन आपको पसंद आया होगा कि क्या क्या चीज़ इसमें कराया जाएगा, आपको पता चल गया होगा। अगर जो जो चीज़ कराया जाएगा उसके बारे में आप जानना चाहते हैं तो आप सीरीज देखना बिल्कुल ना भूलिएगा। अगर दोस्तों ये इंट्रोडक्शन आपको पसंद आया होगा तो आप लाइक कर दीजिएगा। अभी तक मेरे gyan tak चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं, यदि आप बिहार से हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हर एक जानकारी आपको बिहार से रिलेटेड जो भी ट्रेंडिंग होते हैं वो हम आपके चैनल पर, अपने चैनल पर आपको सूचना देने के लिए लाते हैं।